Hello students, आपका स्वागत है मेरे इस इंग्लिश के चैनल पर। आज हम लोग करने वाले हैं character sketch of Nelson Mandela. तो चलिए शुरू करते हैं। Introduction. Nelson Mandela was the first black president of South Africa. तो Nelson Mandela जो थे फर्स्ट, फर्स्ट ब्लैक प्रेसिडेंट मतलब होता है राष्ट्रपति ऑफ साउथ अफ्रीका यानी दक्षिण अफ्रीका के पहले अश्वेत राष्ट्रपति बने थे। He belongs to Africa National Congress. तो वो शामिल हुए थे किसमें? अफ्रीका नेशनल कांग्रेस एक समिति थी, उससे जुड़े हुए थे। हंगर फॉर फ्रीडम, हंगर मतलब होता है भूख, फॉर फ्रीडम मतलब स्वतंत्रता के लिए भूख जो थी उनकी, उसके बारे में पढ़ेंगे। When he joined the Africa to Africa National Congress, जब उन्होंने दक्षिण, अ, नेशनल मतलब राष्ट्रीय कांग्रेस को ज्वाइन किया, then he began to hunger for freedom, तब उनके क्या स्वतंत्रता के प्रति भूख जागने लगी। His hunger for freedom became greater than that of other peoples. जो उनकी भूख थी स्वतंत्रता के लिए, अदर ग्रेटर देन मतलब अधिक थी, और दैट ऑफ अदर पीपल अन्य लोगों से ज़्यादा, क्योंकि because he saw that उन्होंने देखा कि his people उनके जो लोग थे आर नॉट फ्री स्वतंत्र नहीं थे, इसलिए उनकी क्या हुई, भूख जागने लगी। ऑब्लिगेशंस माने या ड्यूटी, ऑब्लिगेशंस माने होता है दायित्व, ड्यूटी माने होता है कर्तव्य, बात एक ही होती। तो according to Nelson Mandela every man has following two obligations. Mandela के अकॉर्डिंग सभी व्यक्ति को दो, दो जो दायित्व हैं उनको फॉलो करना चाहिए। और इससे आपका शॉर्ट जो क्वेश्चन है, शॉर्ट क्वेश्चन एक पूछा जाएगा कि according to Mandela what is the obligations, two obligations, तो बताना है आपको कि दो ऑब्लिगेशंस उन्होंने बताए थे, ठीक है। तो अब इसके बारे में डिस्कस करते हैं। फर्स्ट नंबर था obligations are to his family, to his parents, to wife and children. पहला दायित्व था अपने फैमिली यानी परिवार के प्रति, अपने पेरेंट्स माता पिता के प्रति, और अपनी वाइफ एंड चिल्ड्रन अपने बच्चों के प्रति। फैमिली में मतलब पूरा परिवार आ जाता है, ठीक है, तो अपने बच्चों के प्रति, इनके प्रति एक दायित्व था। और obligations are to his peoples अपने लोगों के प्रति दायित्व, और to his community of his country अपने देश के समुदाय के प्रति जो दायित्व होते हैं वो दायित्व एक बताया है इन्होंने। कंक्लूजन अंत में क्या बताया है, according to Mandela the greatest and real wealth of a national nations its people. ये भी शॉर्ट क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है कि मंडेला के अकॉर्डिंग कि किसी एक राष्ट्र की जो नेशनल, अ, रियल वेल्थ होती है वो क्या होती है। तो अकॉर्डिंग टू मंडेला, मंडेला क्या बताते हैं, द ग्रेटेस्ट सबसे महान एंड रियल वेल्थ जो वास्तविक संपत्ति होती है ऑफ ए नेशन एक राष्ट्र की, वो होती है इट्स पीपल, उसके लोग होते हैं। तो ये मंडेला ने बताया था, ये इंपॉर्टेंट है, शॉर्ट क्वेश्चन में पूछा जाता है। तो thank you for watching this video, please subscribe my channel, thanks.